दोस्तों, हमारे फॉलोअर्स की डिमांड है कि सर एक कंप्लीट वीडियो ऐसा बना दीजिए जिसमें सारे प्रैक्टिकल एस्पेक्ट आप कवर करें कि 498 है दहेज प्रताड़ना के जो झूठे मामले होते हैं, उन मामलों के अंदर जब पत्नी थाने पर शिकायत दर्ज करने जाती है, उस शिकायत से लेकर के कोर्ट में निर्णय होने तक की संपूर्ण प्रक्रिया किस तरह से होती है, इस टॉपिक को एक बार कवर कर दीजिए। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो के माध्यम से कवर करने की कोशिश करेंगे, आपको समझाने की कोशिश करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक शेयर करके दूसरे लोगों तक ज़रूर पहुंचाएं दोस्तों। और अगर कोई नया व्यूअर हमारे चैनल पर आया है तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। ऐसे ही इम्पोर्टेंट और रोज़मर्रा आपकी ज़िंदगी से रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर आपको देखने को मिलते रहते हैं। तो दोस्तों, विवाद कुछ भी हो, पत्नी जब थाने पर मामले को दर्ज कराने जाती है, उस सिचुएशन से ही सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट जो है वो लागू हो जाता है। यानी सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस जारी की है सभी महिला थानाज को कि अगर 498 406 IPC husband wife के जो मामले आते हैं, उन मामलों के अंदर आपको किस तरह से डील करना है। अब लोग समझ नहीं पाते हैं, इसलिए वो गलती करते हैं या फिर वो डरते हैं। तो जब भी कोई पत्नी थाने पर शिकायत दर्ज कराने जाती है तो जो उसकी शिकायत है और जो उसकी कंडीशन है, उससे उस पुलिसकर्मी को ये प्रतीत हो जाता है, ये नज़र आता है प्रथम दृश्य कि हाँ, ये मामला किस नेचर का दिख रहा है, क्या वो ग्रीवियस नेचर का है या वो सिंपल नेचर का है। अब आपके मामले के अंदर जब फॉल्स केस है तो जाहिर सी बात है वो सिंपल नेचर का है। तो जब इस तरीके के मामलों के अंदर पत्नी जब मायके चली जाती है, या तो 4 महीने बाद, 6 महीने बाद, 10 महीने बाद, 1 साल बाद वो शिकायत दर्ज कराती है, इस तरीके के मामले देखने को मिल जाते हैं कई। तो कुल मिलाकर के जब वो थाने पर जाती है तो उसकी शिकायत को लेना है, सुप्रीम कोर्ट कहती है। एक रूटीन मैनर में आपको उसकी एफआईआर को दर्ज नहीं करना है। ऐसे मामलों के अंदर पति को इन्फॉर्म करके उसको बुलाना है। जब पत्नी ने थाने पर जाकर के शिकायत दे दी, ये पहली चीज़ है। देन पुलिस आपको कॉल करती है, क्योंकि पत्नी से वो नंबर लेती है आपके, पति के वो नंबर लेती है और पति को सूचना दे देती है कॉल के थ्रू कि आपकी पत्नी ने यहाँ पर आकर के थाने पर शिकायत दी है, तो आप यहाँ थाने पर आ जाएं।
दोस्तों, आपने कुछ नहीं किया है तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, कानून आप ही के फेवर में है। जब कोई व्यक्ति कुछ करता है तो डरना भी चाहिए, लेकिन हमने कुछ किया ही नहीं है तो फिर डर किस बात का। गिरफ्तारी की भी टेंशन नहीं है इस मामले के अंदर। आगे हम चलते हुए इस वीडियो के अंदर पूरी इंफॉर्मेशन आपको देंगे। लाइक कर दें लेकिन इस वीडियो को दोस्तों आप। तो पुलिस का जब कॉल आता है एक पति के पास, तो पति ये सोचता है कि अब क्या करना चाहिए, एंटिसिपेटरी ले लूं बेल या मैं नहीं जाऊं, कहीं मुझे पुलिस गिरफ्तार कर लेगी। इस तरीके के मन में कई प्रश्न उठते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है Arnesh Kumar versus state of Bihar का, और साथ ही एक जजमेंट और है Rajesh Sharma versus state of UP का। इन दोनों ही मामलों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने आपकी गिरफ्तारी को संरक्षण देते हुए पुलिस को डायरेक्शन दिए दोस्तों कि ऐसे मामलों के अंदर सबसे पहले मीडिएशन कराना है हस्बैंड एंड वाइफ का, यानी एक पति की बात आपको सुननी है, उसकी बात को सुन करके उन दोनों को एक दिन बुलाना है और दोनों को एक आमने सामने बैठा करके उन दोनों की बातचीत करानी है। तो कुल मिलाकर के जो वो कॉल आता है, आप वहां जाकर के अपनी बात रखें। सेम डे उसी दिन अगर आपकी वाइफ लोकल है तो पुलिस उसको भी बुला सकती है। तो अपनी तरफ से जो आपके पास पॉइंट्स हैं कि साहब मेरी वाइफ तो फला दिन गई थी, एग्जाम्पल के तौर पे कि भाई एक साल से गई हुई थी मायके, और वहाँ से जाकर के उसने पता नहीं क्यों शिकायत दर्ज करा दी। साहब मैं तो इस बीच में कई बार लेने के लिए गया हूँ, मेरे परिवार वालों के साथ लेने गया हूँ, समाज के लोगों के साथ लेने के लिए गया हूँ। ये सब बातें आप बता सकते हैं। कॉल करता हूँ, कॉल नहीं उठाती है, जो भी रीज़न आपके पास है वो सारे पॉइंट्स आप बोल सकते हैं। इसके बाद ये जो पहली स्टेज है, पत्नी ने शिकायत कर दी, उसके बाद आप चले गए तो आपकी पहली स्टेज हो गई। तो ये स्टेज वो है जहाँ पे आप थोड़ा सेंस का इस्तेमाल करके, अपनी समझ का इस्तेमाल कर करके मेंटल पीस पा सकते हैं हस्बैंड वाइफ दोनों, और टाइम बचा सकते हैं और पैसा बचा सकते हैं। क्योंकि ये स्टेज वो है यहाँ पे आपको ये तय करने का मौका मिल जाता है, एफआईआर भी दर्ज नहीं हुई है, और अगर एफआईआर भी दर्ज हो जाए ना तब भी मौका मिल जाता है। तो इस, ये जो मौका है वो क्या है? ये मौका है कि आप दोनों या तो राजीनामा सेटलमेंट करके साथ में रहने के लिए एग्री हो जाएं, या फिर आप राजीनामा इस पॉइंट पे कर लें कि हम सेपरेट होंगे, लेकिन केसबाजी ना करके म्यूचुअल कंसेंट से डाइवोर्स के लिए एग्री हो जाएं, तो आप दोनों का समय, मेंटल पीस और इसके अलावा आपका पैसा भी बच जाएगा। तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं, ये स्टेज है वो। लेकिन बहुत से लोग इस सिचुएशन में समझ नहीं पाते और थोड़ा ईगो दोनों का यहाँ पे अग्रसर रहता है एक तरीके से। अब ईगो वाली बात है साहब, इसने थाने पर आकर के शिकायत कैसे की, ये वाला पॉइंट उठ जाता है तब पति की साइड से। और जब ये इधर से भी थोड़ी सी आग होती है तो पत्नी की तरफ से भी फिर कोई ठंड तो नहीं आएगी, वहाँ से भी आग ही आनी है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे पुलिस का कोशिश रहती है कि यार दोनों को समझाया जाए, समझ में आ जाए इनके, तो यहीं पे मामले को सॉर्ट आउट कर दें। ये पहली स्टेज हो गई आपकी, ये मान लो आप। अगर आपका सॉर्ट आउट नहीं होता है मैटर, यहाँ पर डिस्पोज नहीं होता है, आपका सेटलमेंट नहीं होता है, किसी भी पॉइंट पे आप एग्री नहीं होते हैं, तो फिर पुलिस वालों को एफआईआर दर्ज करनी ही होती है। तो राजेश शर्मा वाले जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने यह बात कही कि अगर मैटर सॉर्ट आउट नहीं होता है इनका, देन आपको एफआईआर दर्ज की जाना चाहिए। लेकिन एफआईआर दर्ज करने से पहले आप ये इंश्योर कर लें कि जो पत्नी का समस्त स्त्री धन है, दहेज में जो उसको सामान दिया गया था, उसके पति से उसकी पत्नी को दिला दिया जाए। इसके लिए पत्नी की तरफ से एक लिस्ट बन करके दी जाती है दोस्तों, पूरी लिस्ट होती है जो जो सामान उसने दिया होता है। अगर उसने एक्स्ट्रा लिख दिया तो आप कहाँ से देंगे, आप नहीं देंगे, वो मना करेंगे आप, जाहिर सी बात है। तो ये भी आपके मन में प्रश्न आ सकता है। तो वो लिस्ट पति को दे दी जाती है, पति वहाँ से अपने जो लिस्ट है उसके अकॉर्डिंग सामान लेकर के आता है। जो नहीं लाता वो बकाया रह जाता है। अगर वो पत्नी एक्स्ट्रा लिखा है तो वो तो बकाया ही रहेगा, और अगर इंटेंशनली पति नहीं लाया तो भी बकाया रहेगा। जितना पति पत्नी को मिल गया उतनी की रिसीव्ड प्राप्त करके उस मैटर के साथ लगा दी जाती है, उस फाइल के साथ लगा दी जाती है, जो कि इन्वेस्टिगेशन का एक हिस्सा है। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे ये मैटर हो गया कि अगर मामला सेट आउट सॉर्ट आउट नहीं हो रहा है, एफआईआर दर्ज हो रही है, तो देन सामान संभला दिया जाए। एक बात ही हो गई। अब इन मामलों को देखते हुए कि सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि 498 406 के मामलों के अंदर बहुत ज़्यादा मिसयूज़ होता है, गलत तरीके से निर्दोष व्यक्तियों के भी नाम इसमें दर्ज कराए जाते हैं। नेशनल क्राइम्स रिकॉर्ड ब्यूरो की रिपोर्ट के अनुसार सुप्रीम कोर्ट ने एनालिसिस किया उस जजमेंट के अंदर ही कि 85% ऐसे केसेस थे जो फेक थे।
तो पुलिस को ये पावर भी दिया और ये गाइडलाइंस जारी की, ऐसे मामलों के अंदर आपको बिल्कुल गहनता से जांच करनी चाहिए, क्योंकि इनमें पति की फैमिली मेंबर्स और रिश्तेदारों के नाम पत्नी की ओर से घसीटे जाते हैं, इन्वॉल्व किए जाते हैं। तो ऐसे व्यक्तियों को जो किसी प्रकार से कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं रखते हैं उनका नाम निकाला जाना चाहिए। तो आजकल नाम निकाल देती है पुलिस, आपको समझाना पड़ता है कि भाई किस तरह से ये फेक केस, ये झूठा केस आपकी पत्नी ने दर्ज कराया है। अगर कुछ कंडीशंस के अंदर पुलिस वाले ने आपकी परिवार का किसी व्यक्ति का नाम नहीं निकाला है तो आप 482 Cr.P.C में हाई कोर्ट में जाकर के आप उनके नाम निकलवाने के लिए क्वेश करवा सकते हैं, उनके नाम उस एफआईआर में से आवेदन कर सकते हैं, सेटिस्फाई करें वहाँ जाकर के भाई आपका मामला किस तरह से गलत तरीके से आपका नाम जोड़ा गया है, मतलब आपके फैमिली मेम्बर्स का नाम जोड़ा गया है। तो ये हो गई एक स्टेज, पुलिस को ये डायरेक्शन कि भाई फैमिली मेम्बर्स के नाम निकाले जाए। आप भी रख सकते हैं अपनी बात, समझा सकते हैं, नाम निकल जाते हैं। अब बात आती है कि भाई गिरफ्तार क्यों नहीं करती, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई अर्नेश कुमार वाले जजमेंट में ये बात कही थी, फिर बाद में राजेश शर्मा वाले जजमेंट में भी ये बात कही कि भाई किसी व्यक्ति को अननेसेसरी गिरफ्तार ना किया जाए, ऐसे मामलों के अंदर उसको 41 ए Cr.P.C का नोटिस दिया जाना चाहिए। दोस्तों 41 ए Cr.P.C आपकी गिरफ्तारी से एक तरीके से बचाव करती है, उसकी पालना आपको करनी ही चाहिए। इस पे हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, ये वीडियो आप देख सकते हैं, लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर के आप देख सकते हैं कि भाई 41 ए Cr.P.C का जो नोटिस है वो किस तरह से आपके लिए हेल्पफुल है। तो कुल मिलाकर के पति को 41 ए Cr.P.C का नोटिस दे देगी पुलिस, और जो पत्नी है उसकी शिकायत पर एफआईआर दर्ज करने के बाद उसके बयान लेगी, 161 Cr.P.C के बयान दर्ज करेगी, उसके जो गवाह हैं उन सभी के बयान भी पुलिस दर्ज करेगी। ये इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा है, इन्वेस्टिगेशन चल रही है एफआईआर दर्ज होने के बाद। अगर पुलिस पत्नी के साथ मारपीट की गई है तो मेडिकल उसका होता है, मेडिकल भी होगा। जिस जगह की वो मारपीट करना बताती है उस जगह पे जाकर के पुलिस नक्शा मौका बनाती है, घटना स्थल होता है वो कि भाई इस जगह पे वो घटना घटित हुई जो पत्नी बता रही है, तो वो मौके पे जाएगी, वहाँ जाकर के नक्शा बनाएगी, आसपास ये ये चीज़ें पाई, और उसके लिए दो गवाह पुलिस वहाँ के लोकल ले लेती है। अगर वो नहीं मिलते तो पुलिस वाले ही उसके अंदर गवाह बन जाते हैं कि भाई हम मौके पे जाकर के हमने ये नक्शा बनाया जो कि पत्नी ने बताया था। तो ये सब इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा है, बयान लेना, मौके पे जाना, मेडिकल कराना, इन सब की कागजी कार्रवाई है कुल मिलाकर के ये, और ये चार्जशीट का रूप लेगी लास्ट में। जब पुलिस इस तरीके की पूरी एविडेंस प्राप्त कर लेती है, यानी गवाह ले लेती है, मेडिकल करा लेती है, नक्शा मौका प्राप्त कर लेती है, कोई चीज़ रिकवर करनी है रिकवर कर लेती है, इन सब की वो कागजी कार्रवाई करके चार्जशीट के रूप के अंदर कोर्ट के अंदर पेश करती है। अब दोस्तों एक सवाल ये उठता है कि चार्जशीट कब पेश की जाती है? जब किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया जाता है, अगर वो व्यक्ति जेल में हो तब तो 90 डेज के अंदर पेश की जाती है, लेकिन आपको तो 41 Cr.P.C का नोटिस दे दिया गया है, आपकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। और अगर आपको गिरफ्तार भी कर लेती पुलिस और आपकी जमानत कोर्ट से हो जाती, तब भी पुलिस के पास टाइम होता है कि वो अगर उसके पास जेन्युइन रीज़न है तो डिले कर सकती है चार्जशीट फाइल करने के अंदर। जैसे 90 डेज़ की बात कही तो वो 120 दिन भी हो सकते हैं, 6 महीने भी हो सकते हैं, साल भर भी लग जाता है। कोई रीज़न मेंशन करते हुए वो इतना डिले कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर के बात समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों चार्जशीट जब कोर्ट के अंदर फाइल होती है तो कुछ स्टेट्स के अंदर अक्यूज्ड को, जो भी अगर पति अक्यूज्ड है उसको और पति के परिवार वाले हैं उनको सभी को पुलिस इन्फॉर्म करती है कि भाई चार्जशीट कोर्ट के अंदर फाइल की जा रही है, आप सभी लोग उस दिन अपने वकील के साथ कोर्ट के अंदर उपस्थित हो जावें। और कुछ स्टेट्स के अंदर क्या होता है दोस्तों, पुलिस चार्जशीट कोर्ट के अंदर पेश करके आ जाती है और नोटिस के थ्रू डेट दे देती है पति को और उसके परिवार वालों को कि भाई फला डेट के ऊपर आप कोर्ट के अंदर उपस्थित हो जावें। तो अपना वकील लेकर के आपको कोर्ट में उपस्थित होना है दोनों ही सिचुएशन के अंदर। बेजमानत प्रार्थना पत्र पेश करेगा आपका वकील, 99.9% यानी 100% आपकी बेल हो जाती है। बेल होने के बाद जो सबसे पहली स्टेज है वो है चार्ज का लगना। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब चार्जशीट फाइल होती है तो उसकी एक कॉपी मिलती है आपको निःशुल्क। ये भी आपके लिए जानने में हेल्पफुल रहेगी क्योंकि पैसा बच जाएगा चार्जशीट का। तो कुल मिलाकर के चार्जशीट आपको निःशुल्क मिलती है। चार्जशीट मिलने के बाद जब आपने ज़मानत करा ली कोर्ट के अंदर, ज़मानत कराने के तुरंत बाद या उस दिन भी या बाद में नेक्स्ट डेट पे जब भी कोर्ट को उचित लगता है उसके बाद वो लगाती है चार्ज, जिसको बोलते हैं हम आरोप। कि भाई कोर्ट कहती है कि साहब आपकी पत्नी ने ये आप पर, आपने अपनी पत्नी के साथ फला तारीख को, फला दिनांक को, फला स्थान पर ये चीज़ की, जो कि मेरे अनुसार इस धारा 498 IPC के तहत दंडनीय अपराध है, क्या आप इस अपराध को स्वीकार करते हैं? आपको इनकार करना होता है। वकील आपको ये बोलता है कि आपको इनकार करना है कि साहब मैंने ऐसा कोई ऑफेंस नहीं किया। देन वो पूछती तो क्या आप इसकी अन्वीक्षा चाहते हैं, यानी विचारण चाहते हैं? तो हम बिल्कुल डिफेंड करना चाहते हैं। तो यस, हम अन्वीक्षा यानी हम विचारण करना चाहते हैं, हम डिफेंड करना चाहते हैं इस मामले का।
तो फिर कोर्ट आपके साइन ले लेती है, चार्ज लग गया आपके। जब चार्ज लग जाता है, आरोप आपको सुना दिया गया है, तो फिर उसके बाद एविडेंस पत्नी की ओर से कोर्ट के अंदर प्रोड्यूस की जाएगी। तो पत्नी खुद एविडेंस है, वो खुद अपने बयान जब आकर के देगी कोर्ट में, उसके जो घर वाले एविडेंस देंगे अगर वो गवाह बनाए हैं तो, अगर कोई आस पड़ोस के लोग हैं वो गवाही है, जो जित वो चार्जशीट जो है उसमें आप देख सकते हैं कि भाई कौन कौन गवाह हैं, नंबर ऑफ सूची लिखी रहती है और सबकी सबके नाम होते हैं, कितने गवाह हैं आपकी फाइल के अंदर। तो कुल मिलाकर के कोर्ट सभी को समन जारी करती है, लेकिन एक साथ नहीं करती। कोर्ट के पास ऑलरेडी बहुत वर्क होता है, तो कभी दो को गवाह, दो गवाहों को बुलाएगी, कभी तीन को, कभी एक को ही बुलाती है। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को तो सिंगल ही बुलाती है क्योंकि वो बड़ा गवाह होता है। तो कुल मिलाकर के जब कोर्ट के अंदर पत्नी के गवाह हो गए, वो सारे गवाह उससे उतर गए, पत्नी की ओर से पुलिस वाले उतर गए, तो इसके बाद होते हैं बयान मुलजिम, यानी मुलजिम के बयान होते, जिसको बयान मुलजिम बोला जाता है। जो पत्नी ने जितने भी गवाह उतारे हैं उनके सबके पॉइंट्स उसके अंदर लिखे रहते हैं कि भाई ये बात कही है उन्होंने, आपको क्या कहना है इस बारे में, तो आप कहते हैं साहब गलत है, झूठ बोल रहे हैं, मैंने ऐसा कुछ किया ही नहीं। ये बयान मुलजिम होते हैं। जब बयान मुलजिम हो गए आपके, तो इसके बाद पति की बारी आती है कि पति डिफेंस पेश करना चाहे तो कर सकता है, पति खुद के भी बयान करा सकता है, अपनी ओर से दूसरे गवाह पेश करना चाहे, उस लड़की के रिश्तेदार या खुद के रिश्तेदार या कोई पड़ोसी, कोई दोस्त, तो कर सकता है। अब दोस्तों ज़्यादातर केस फेक होते हैं, इस कारण से वकील लोग पति की ओर से किसी भी गवाह को पेश नहीं करते, क्योंकि नियम ये है जिसने जो आरोप लगाया साबित उसी को करना है, तो उसको साबित करना है कि मैंने वैसा किया। जब वो फेक है तो वो साबित कैसे कर सकती है, हम साबित करने देंगे ही नहीं उसको, उसे हम झूठा साबित कर देंगे। और झूठा साबित भी ना कर पाए तो हम डाउट क्रिएट कर देंगे कोर्ट में, कोर्ट के माइंड में, तो कोर्ट डाउटफुल के आधार पे हमें बरी कर देता है, संदेह का लाभ देकर के बरी कर देता है। तो बात समझ में आई आपके कि जब जब अपनी ओर से आपने बयान पेश कर दिए या आपने बयान पेश नहीं किए, आपने कहा कि भाई बयान करना नहीं चाहता मैं, आपका वकील इनकार कर देता है, तो फिर फाइनल आ जाती है आपकी आर्ग्यूमेंट के अंदर, जिसको बोलते हैं फाइनल आर्ग्यूमेंट। अब अंतिम बहस में कोर्ट बहस सुनेगी, दोनों के वकील, पब्लिक प्रोसिक्यूटर वाइफ की ओर से और अक्यूज्ड की ओर से वकील आपका आर्ग्यूमेंट करेगा। वो बताएगा कि भाई किस तरह से आपकी जो पत्नी है उसने झूठा एलिगेशन लगा करके गलत तथ्यों के आधार पर ये एफआईआर दर्ज कराई थी और ये, ये जो बात कही थी ये बात साबित नहीं कर पाई ये लोग, इन्होंने इस तरीके से ये बात कही थी और बयानों में ये यह बात करी है और कोर्ट में आकर के इसने ये बात कही है। वो वो डिफरेंस हम कोर्ट के सामने लाने की कोशिश करते हैं, कोर्ट को समझाने की कोशिश करते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट पेश करते हैं कि साहब सुप्रीम कोर्ट ने ये बात कही, इस तरीके की स्थिति के अंदर ये जजमेंट है, इसमें बरी किया है।
तो जजमेंट जब हम बहस कर लेते हैं उसके बाद कोर्ट जजमेंट करता है। तो ये पूरा संपूर्ण तरीका है इस मामले के अंदर, 498 के मामले के अंदर इस तरह से कोर्ट के अंदर मामला चलता है। अब बात आती है कि टाइम कितना लग जाता है। टाइम लग जाता है दोस्तों, काफ़ी टाइम लग जाता है इन मामलों के अंदर, क्योंकि कोर्ट की मंशा ही रहती है कि यार सेटलमेंट ही होना है इन मामलों में, और ज़्यादातर केसेस में सेटलमेंट हो भी जाता है, इसी वजह से मंशा ही रहती है कोर्ट की। तो पाँच साल भी लग जाते हैं इस मामले में, दस साल भी लगते देखिए हमने। वो कोर्ट का इंटेंशन ही रहता है ना कि भाई सेटलमेंट हो जाएगा, तो वो सेटलमेंट भी फोकस रहता है उनका, इसलिए वो गवाहों को भी तलब नहीं करती कोर्ट कई बार। जो अर्जेंट मैटर्स होते हैं उनको सुनवाई करती रहती है, इनको चलने देती है। तो इस तरीके से मामले की सुनवाई होती है 498A और 406 के केस में, दहेज के केस के अंदर। एंटिसिपेटरी बेल आप चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको नहीं कहूँगा कि आपको एंटिसिपेटरी बेल लेना चाहिए। आपको निडर होकर के पुलिस के पास जाना चाहिए, पुलिस बुलाती है तो अपनी बात जा करके रखें, एक्सप्लेन करें उन पॉइंट्स को जो आप समझाना चाहते हैं, देन कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है तो कर लें, नहीं हो सकता तो फिर केस के लिए तैयार रहें, फैमिली मेम्बर्स के नाम नाम निक-, नाम निकलवाएं, देन कोर्ट के अंदर चार्जशीट होने पर केस को फाइट करें। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, इसको शेयर करके दूसरे लोगों तक पहुंचाएं। ऐसे वीडियो देखने के लिए फॉलो करें दोस्तों। Thank you.